Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो पूरी आर्मोल के ऊपर रहेगी, ठीक है। तो इसका आर्मोल जो है दोनों साइड से घटाना मैं आपको बताऊंगी। ये बैक साइड है, बैक साइड का आर्मोल मैं घटा चुकी हूँ और फ्रंट साइड में घटाना मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा मेरे साथ, पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं बनाना बता रही हूँ और दोनों साइड से घटाना बताऊँगी ताकि बिगनर्स को जो है वो आर्मोल घटाने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आइए देखें फिर कैसे बनाएंगे हम इसे। तो ये हमारा 18 इंच बन के तैयार हो गया है और अब हम इसमें घटाएंगे आर्मोल। तो आर्मोल घटाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर मेरे पास नीडल में है 120 फंदे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करूँगी, सबसे पहले मैं यहाँ पे 5 घटाऊँगी, फिर 3, फिर 2, फिर 2, फिर 1 1 1, ठीक है। तो पहले 5 घटाएंगे, फिर 3 घटाएंगे तो 8 हो गए, फिर 2 घटाएंगे 10, फिर 2 घटाएंगे 12 और फिर 1 1 1 करके 3 बार घटाएंगे तो 15 फंदे हमारे एक साइड से घट जाएंगे। ये देखिएगा, ये बैक साइड में आपको दिखाती हूँ। ये देखिएगा, ये बैक साइड की मैंने इस तरीके से आर्मोल घटा लिया है। तो 15 फंदे हम एक साइड से घटाएंगे और 15 हमारे दूसरी साइड से घट जाएंगे, तो 30 फंदे हमारे आर्मोल में घट जाएंगे। ये देखिएगा, तो क्या करेंगे हम, ये देखिएगा, पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे और यहाँ पर जो हमारा पैटर्न है वो हमारा चलता रहेगा। ये यहाँ पर हमारा सिंगल फंदा बुनना है हमें, तो हम इसको बुन लेंगे और फिर पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार देंगे। तो एक फंदा घट गया हमारा यहाँ पर। अब ये भी हमें बुनना है, तो पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार देंगे। 2 फंदे घट गए। अब यहाँ पर भी हमें ये देखिएगा, ये हमारे 3 फंदे घट गए और ये घट गए हमारे यहाँ पर 4 फंदे और एक अब हम और घटाएंगे तो ये हो जाएंगे हमारे 5 फंदे। पहले हमने 5 फंदे घटा लिए। अब जो हमारा पैटर्न है वो हमारा चलता रहेगा। तो अब आ जाएंगे हम सीधी तरफ। पहले फंदे को स्लिप करेंगे, दूसरे फंदे को हम बुन लेंगे और पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से उतार देंगे। तो ये हमारा एक घट गया। अब हमारे घट गए 2 और अब यहाँ पर देखिएगा हमारे पैटर्न में ये हमारे 2 फंदे हैं। ये पहले हम इन 3 को 2 बनाएंगे। तो ये कैसे बनाएंगे, आगे वाले दोनों फंदों को हम पहले एक बनाएंगे इस तरह से और फिर हम पीछे वाले फंदे को इसके ऊपर से उतारेंगे, ठीक है। तो अभी हमारे कितने फंदे घट गए, 3।
अब हमारे हो गए यहाँ पर 4 और 5, ठीक है। तो 5 फंदे हमारे यहाँ पर घट गए, 1 2 3 4 और ये 5। अब हमारा जो पैटर्न है वही चलता रहेगा। ये देखिए जो हमारे 3 फंदे हैं, इसमें पहले फंदे को हमें स्लिप करना है, फिर 2 को हमें बुनना है और पीछे वाले फंदे को इन दोनों फंदों के ऊपर से स्लिप करना है। तो ये हमारा डिज़ाइन है, ठीक है ना। तो फंदे हमारे ये 2 ही हैं, इसलिए जब हम यहाँ पर घटाएंगे तो हमें ये ध्यान रखना है कि पहले हमें इन 3 फंदों के 2 ही बनाने हैं, तब हमें ये साइड से घटाना है। बाकी पैटर्न हमारा सेम रहेगा। तो ये डिज़ाइन मैंने पहले बता रखा है अपने चैनल पर, लिंक मैं आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से देख लीजिएगा। यहाँ पर मैं आपको armhole घटाना बता रही हूँ। देखिएगा क्या करना है, हम रो के लास्ट में आ गए तो हमें रो के लास्ट वाले फंदे को, इस वाले फंदे को हमें ऐसे ही उतार लेना है, ठीक है। इसे हमें बुनना नहीं है लास्ट वाले फंदे को। अब जब हम नेक्स्ट रो में आएंगे तो हमें क्या करना है, इस बार हमें 3 फंदे घटाने हैं। तो ये जो स्लिप किया हुआ फंदा था ये वाला, और इसके साथ इन दोनों को हम उतार लेंगे, ये देखिएगा, और ये स्लिप वाले को इसके ऊपर से हमें स्लिप करना है इस तरह से, ठीक है। तो एक फंदा घट गया। अब हमें एक फंदा बुनना है और पीछे वाले फंदे को इसके ऊपर से उतारना है। 2 हो गए और अब एक और हमें घटा लेना है इस तरह से। तो 3 फंदे हमारे घट गए। अब जो हमारा पैटर्न है उसे हमें ऐसे ही चलाना है। अब हम आगे रो के लास्ट में और लास्ट वाले फंदे को हम फिर से स्लिप कर देंगे। अब हम इस साइड से 3 फंदे घटाएंगे। ये स्लिप किए हुए फंदे को हम इसके ऊपर से उतार देंगे। तो एक फंदा घट गया हमारे पास, 2 और ये 3। और अब जो भी हमारा पैटर्न है वो हम कंटिन्यू करेंगे।
फिर से लास्ट वाले फंदे को हम स्लिप कर देंगे। ठीक है, तो दोनों साइड से हम लास्ट वाले फंदे को स्लिप कर देंगे। तो स्लिप करने से होता क्या है कि जब हम फंदे घटाते हैं ना, तो इससे गुलाई जो है वो बहुत अच्छी आती है। अब हम क्या करेंगे, देखिएगा हमारे यहाँ पे 5 घट गए, 3 घट गए, अब हम घटाएंगे 2। एक फंदा घट गया हमारा और ये घट गए हमारे 2 फंदे। और अब हमारा जो पैटर्न है उसको हम कंटिन्यू करेंगे। तो फिर से रो के लास्ट में आ गए और लास्ट वाले फंदे को हमने स्लिप कर लिया। ठीक है, तो ये मैं पूरा बिगनर्स के लिए बता रही हूँ, जिन्हें आता है उनकी तो कोई बात नहीं है, लेकिन जिन्हें नहीं आता है उनको फिर बताना ज़रूरी है, क्योंकि फिर कमेंट करके पूछते हैं व्यूवर्स। तो अब देखिएगा क्या करना है। अब हम घटाएंगे इस तरफ 2 फंदे, उस तरफ से हमारे 2 फंदे घट गए, अब हम इस तरफ से घटाएंगे। 2 फंदे घटने के बाद जो हमारा पैटर्न है उसको हम कंटिन्यू रखेंगे। आगे रो के लास्ट में फिर से स्लिप कर दिया। अब देखिएगा, अब यहाँ पर हम 2 फंदे घटा चुके हैं। अब हम एक बार 2 फंदे फिर से घटाएंगे। ये हमारा एक फंदा घट गया, ये हमारे 2 फंदे घट गए और पैटर्न को हम करेंगे कंटिन्यू। अब रो के लास्ट में फिर से स्लिप करेंगे। अब आ गए हम नेक्स्ट रो में, तो इधर से हम फिर से 2 फंदे घटाएंगे। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, बट मैं पूरा बता रही हूँ बिगनर्स के लिए। दोनों को उतारा और एक पहले हमने इस तरीके से घटाया और एक को इस तरीके से घटाया। तो अब हमारे कितने फंदे घट चुके हैं, 5 3 5 3 2 2। ठीक है, अब इतने फंदे हमारे घट चुके हैं। अब हम 1 1 1 3 बार हम और घटाएंगे। अब सीधी साइड के लास्ट में फिर से फंदा हमें स्लिप करना है। तो अब हम घटाएंगे एक एक फंदा।
ये देखिएगा दोनों साइड में हमारे 5 5 3 3 2 2 घट चुके हैं। ठीक है, 5 3 2 2 ये हमारे दोनों साइड में घट चुके हैं। ये देखिएगा अब हम घटाएंगे एक एक फंदा। तो एक एक फंदे को हम कैसे घटा लेंगे, ये हमने दोनों को उतारा और ये पीछे वाले को आगे वाले के ऊपर से उतार दिया, बस हो गया एक फंदा। अब हमारा पैटर्न चलेगा। अब फिर से आगे हम रो के लास्ट में और फंदे को हमने स्लिप कर लिया। अब फिर से हम एक फंदा घटाएंगे इस तरफ, सिंपल हम इसे उतार देंगे बस। बाकी जो भी हमारा पैटर्न है उसे हम कंटिन्यू करेंगे। अब रो के लास्ट में आ गए और फिर से हमें लास्ट वाले फंदे को स्लिप कर लेना है। तो अब हमारा एक बारी एक फंदा घट चुका है और दूसरी बार ये हमारा घटने जा रहा है। ये हमारे घट गए इस साइड में, एक एक फंदे दो बार घट गए, एक बार और घटाना हमें इस साइड में। अब आ गए उल्टी रो के लास्ट में। अब एक फंदा हम इधर घटा देंगे। ठीक है, तो अब दोनों साइड में हमारा एक एक फंदा और घटेगा बस, फिर हमारी armhole की घटाई जो है वो बंद हो जाएगी। अब सीधे रो के लास्ट में एक फंदा हमें और स्लिप कर लेना है। ये स्लिप हमें तभी तक करना है जब तक हमारे ये फंदों की जो घटाई है वो चल रही है। जब हमारे फंदे घटने बंद हो जाएंगे फिर हम इसको इस तरीके से स्लिप नहीं करेंगे। अब आगे हम उल्टी साइड में, और ये हमारा फंदा जो है ये लास्ट है, ये फंदा हमारा घट गया। अब हमारा पैटर्न चलेगा। तो ये उल्टी सिलाई के लास्ट में आ गए और इस फंदे को हमें स्लिप कर दिया। अब ये लास्ट फंदा घटाना है हमें, तो ये देखिएगा ये हमारा अब लास्ट फंदा है। तो ये हमने स्लिप किए और पीछे वाले फंदे को उतार दिया। अब हमारा जो armhole है उसकी घटाई जो है वो बंद हो गई है बिल्कुल।
अब हम इन दोनों को एक इसलिए बना रहे हैं क्योंकि ये हमारे पैटर्न में 3 फंदे थे, जबकि हमारे यहाँ पर 2 होने चाहिए थे। ठीक है, तो इन दोनों को हमने एक कर दिया और अब हमारा जो है पैटर्न चलता रहेगा। तो ये देखिएगा, अब हम रो के लास्ट में आए ना, अब हमें इस फंदे को बुनना है क्योंकि अब हमारी घटाई जो है वो ख़त्म हो गई है। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, इसे 4 इंच तक बनाना है। यहाँ से हमें इंच टेप रखना है, यहाँ से, और 4 इंच तक इसको बना लेना है, फिर हम गला घटाएंगे। तो बैक साइड का armhole हमारा कंप्लीट हो गया है। तो इसकी लेंथ मैंने रखी है 9.5 इंच। तो gents sweater के लिए हम 9.5 से 10 इंच लेंथ रख लेते हैं armhole की। तो यहाँ पर मैंने 9.5 इंच रखी है। तो ये देखिएगा कितनी खूबसूरत इसकी शेप आई है, एकदम से नीट एंड क्लीन। तो इसी तरीके से आप बनाइए। अगली वीडियो में मैं आपको इसका राउंड नेक बनाना बता दूंगी। वैसे तो मैंने राउंड नेक की वीडियो पहले भी अपने चैनल पर डाली हुई है, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, पर इसका भी मैं कैसे बनाना है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी अगली वीडियो में। तो आप जुड़े रहिएगा मेरे साथ। और ये जो है ना, ये हाफ स्लीव का स्वेटर है, ठीक है, तो इसलिए इसकी जो कटिंग है वो थोड़ी डीप हम करते हैं, क्योंकि अभी यहाँ पर हमारे पास 1 से 1.25 इंच के करीब में हमारा चौड़ा बॉर्डर भी आ जाएगा, तो शोल्डर जो है वो कवर हो जाएगी उसकी चौड़ाई। अगर हम फुल स्लीव का स्वेटर बनाते हैं तब हम घटाई इस तरीके से नहीं करते हैं, तब हमें इतना डीप इसको घटाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, तो फिर जुड़े रहिएगा आप मेरे साथ और मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। Thanks for watching.